हाय फ्रेंड्स, Daal makhani तो आपने ज़रूर खाई होगी। आज जो हम बनाने जा रहे हैं वो है Daal makhani, लेकिन कुछ अलग स्टाइल में। इसमें हमने राजमा और मसूर के साथ चने भी मिला दिए हैं। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी के लिए आपको लेना है एक कटोरी मसूर, आधा कटोरी राजमा और आधा कटोरी चने। इन तीनों को आपको भिगो देना है और आपको पूरा दिन इसे भिगो के रखना है। अगर आप सुबह कुक करना चाहते हैं तो आप शाम को भिगो दीजिए और अगले दिन कुक कीजिए। अगर आप शाम को बनाना चाहते हैं तो आप सुबह ही इसे भिगो दीजिए। कम से कम सात आठ घंटे के लिए आप इसे भिगो देंगे तो बहुत अच्छे बनेंगे। अब हम शाम हो चुकी है, हमने इनको पानी डाल के और कुकर में चढ़ा दिया है। अब हम इसे इसमें थोड़ा सॉल्ट डालकर और कुकर बंद करके इसे पकाएँगे। हमारी दाल उबल चुकी है। दाल को हमने आपको जैसे पहले बताया कि कुकर में आपको इसे पक आ, कुक करना है। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको कुकर में जितनी दाल होती है उससे अराउंड एक या डेढ़ इंच ऊपर तक पानी का लेवल रखना है। नमक डाल के आपको इसमें तीन सीटी लगवाने तक पका लेना है। उसके बाद 15 मिनट्स तक आपको एकदम कुकर को बंद करके उसे पकने देना है। अब ये दाल हमारी ऐसे रेडी हो गई है। इसे कुक करने के लिए हम जो इंग्रेडिएंट्स यूज कर रहे हैं वो है हरा धनिया, ginger garlic, green chilli onions और टमाटोज और हमारे स्पाइसेस। अब हम इसे कुक करना स्टार्ट करते हैं। हमने कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया है। ये सरसों का तेल है, आप जो चाहे वो तेल यूज कर सकते हैं। अब हम इसमें हमारा तेल गरम हो चुका है, हमने इसमें जीरा डाल दिया है। जीरा कुक होने के बाद अब नेक्स्ट थिंग हम इसमें डालते हैं वो है अदरक और लहसुन। अब हम इसके अंदर डाल देते हैं अनियंस और चिली। हमने अब हम मसाला प्रिपेयर करेंगे। इसके लिए हमने लिया है हल्दी, लाल मिर्ची, धनिया और थोड़ा सा सब्जी मसाला। अब हम इसके अंदर इसे आप टमाटोज के अंदर डाल देंगे चॉप्ड किए हुए जो हैं। और इस मिक्सचर को अब हम कढ़ाई में डालकर और इसे थोड़ी देर के लिए पकाते हैं। हमारे टमाटोज ऑलमोस्ट पक चुके हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे थोड़ी देर और पकाते हैं। हम इसमें अब थोड़ा सा और पानी, इतना पानी, थोड़ा पानी डाल के हम इसे थोड़ी देर पकाते हैं। ये हमारा पानी डाल के अब हम इसे अच्छे से पका चुके हैं। इसके अंदर उबाल आ चुका है। अब हम इसके अंदर जो हमारा दाल का जो मिक्स हमने रेडी किया था बॉइल्ड, वो सब हम इसमें मिला के इसे हिलाते हैं। हमारी दाल काफी गाढ़ी है, हमें चाहिए थोड़ी सी पतली दाल, इसलिए हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालकर इसे अगले 10 मिनट तक पकाते हैं।
हमारी दाल रेडी है। अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ते डाल के मिक्स कर लेते हैं और इसे सर्व करते हैं। हमारी tasty Daal makhni रेडी है फ्रेंड्स। इसे हम राइस के साथ खाते हैं तो बहुत ही मज़ा आता है। और इस दाल के अंदर आपको ये ध्यान रखना है कि आप इसमें बटर ज़रूर डालेंगे। हमने इसमें बटर डाल दिया है। बटर जितना ज़्यादा होगा फ्रेंड्स, उतना ही ज़्यादा मज़ा आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो आप भी ज़रूर इसे घर पे ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको ये कैसी लगी। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और हाँ, press the bell icon. Thank you.